दोस्तों, बात करेंगे आज मोहम्मद रफ़ी साहब के कुछ यादगार फ़ोटोज़ की। ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें मिली है यास्मीन रफ़ी जी से। इस फ़ोटो में रफ़ी साहब अपनी वाइफ बिल्किस जी को फूल दे रहे हैं क्योंकि बिल्किस जी 40 साल की हो चुकी हैं। ये फ़ोटो लिया गया है विंडसर यूके में और ये फ़ोटो है सन फर्नांडो त्रिनिदाद का, जब रफ़ी साहब ने फिल्म इंडस्ट्री में अपने 25 साल पूरे किए थे। यहाँ रफ़ी साहब ने कई बेहतरीन गाने भी गाए थे। ये फ़ोटो है 1971 का, जब यास्मीन जी की शादी हुई थी। म्यूज़िक डायरेक्टर रवि जी गले मिलते हुए रफ़ी साहब से। और ये फ़ोटो है लेट सेवेंटीज़ का, जब महमूद जी रफ़ी साहब के साथ यूएस में शो करने गए थे। और ये फ़ोटो लिया गया था 1971 में यास्मीन जी की शादी के वक्त। रफ़ी साहब और बिल्किस जी के पीछे नज़र आ रहे हैं रफ़ी साहब के ड्राइवर, जिनको सब चाचा कहते थे। ये बस बॉम्बे से इंदौर के लिए रवाना हुई थी। और दोस्तों, ये पिक है मिड सेवेंटीज़ का, जब यास्मीन जी की बेटी शबाना का जन्मदिन था और बहुत सारे बच्चों को बुलाया गया था। इन बच्चों में आज का सुपरस्टार Salman khan भी नज़र आ रहा है ब्लू जैकेट में। क्या बेहतरीन टाइम होगा वो जो सब रफ़ी साहब के साथ रहते होंगे। और ये फ़ोटो है रहमत मंजिल मुंबई का, रफ़ी साहब आराम करते हुए। ये 1970 का फ़ोटो है। और दोस्तों, 1971 में जब यास्मीन जी की शादी रफ़ी साहब के बेटे खालिद जी से हुई, तब उसके एक साल के बाद जब यास्मीन जी के यहाँ पहला बेबी आया, तब रफ़ी साहब नन्ही शबाना को देखने स्पेशली बॉम्बे से लंदन आए थे और बेटे खालिद के कपड़ों को देखकर बोले थे कि कि वाह, ये नया स्टाइल है लंदन का, और छोटी शबाना को गोद में लिया था। दोस्तों, अगले दो फोटोज़ की इंफॉर्मेशन हमें मिली है Amit Kumar ji से और ये है मेरा फेवरेट फ़ोटो, दो लेजेंड्स किशोर दा और रफ़ी साहब। ये फ़ोटो है 1978 का, जब फिल्म हीरा लाल पन्ना लाल के डुएट सॉन्ग की रिकॉर्डिंग चल रही थी। गाना था सीधे रास्ते चलोगे तो ऐसा ज़माना मिलेगा। किशोर दा की किसी बात पर रफ़ी साहब कैसा खिलखिला कर हंस रहे हैं, क्या टाइम होगा वो। और ये फ़ोटो है Amit Kumar ji के साथ फिल्म आपके दीवाने के गाने की रिकॉर्डिंग चल रही है। गाना था अपनी खुशियाँ तुझको दे दूँ तेरे आंसू ले लूँ। ये फ़ोटो लिया गया था 1978 में। तो यही थी कुछ यादें रफ़ी साहब की, जिनमें किशोर दा भी थे, सलमान भी थे और Amit Kumar भी थे। दोस्तों, अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना वीडियो को, और अगर मेरे चैनल पर नए हो तो मुझे सब्सक्राइब भी कर लेना ऐसे ही और वीडियो लेने के लिए।